फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है HT LOGIC के यूट्यूब चैनल में। मैं Himanshu Kumar J H U tech institute से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, HT LOGIC के चैनल पर आपको डिफरेंट टाइप्स की अलग-अलग वीडियोस मिल रही है और इसी तरीके की वीडियोस आपको मिलती ही रहेगी मेरे चैनल पर और आपके सजेशंस के ऊपर वीडियो मिल रही है। तो इसी तरीके से आज का जो हमारा टॉपिक है वो है dso के ऊपर। तो मैंने एक वीडियो बनाई थी, आपने देखा होगा, जिसमें मैंने dso मशीन की अनबॉक्सिंग बताई थी, मतलब दिखाई थी। उसके अंदर में मैंने बोला था कि मैं इसके फीचर्स वगैरह भी आगे चल के बताऊंगा, बट मेरे माइंड से चीज़ें स्लिप हो गई और मैं ये भूल गया था। तो मुझे किसी यूट्यूबर का कमेंट आया था और लगभग उनके 5 लाख सब्सक्राइबर्स हैं, तो उन्होंने मुझे ये कहा कि आपने प्रॉमिस किया था कि dso के फ़ीचर्स के बारे में आप बताएंगे, तो मैं भूल गया था। तो अगर मैं कोई भी चीज़ अगर आप लोगों को बोलता हूँ और मैं नहीं बना रहा हूँ तो उसका मुझे रिमाइंडर ज़रूर करवाए। कई बार आप समझ सकते हैं माइंड से स्लिप हो जाती है चीज़ें। तो आज मैं आपको यूनिट के dso मशीन की सेटिंग और फीचर्स के बारे में बताऊंगा, फिर इसको कैसे यूजेस करना है और क्या-क्या करना है, तो मैं इनको पार्ट वाइज लाऊंगा। तो एक वीडियो में जितना मैक्सिमम टू मैक्सिमम हो सकेगा मैं कवर करूंगा, नहीं तो फिर उसके बाद जो चीज़ें रह जाएंगी डिटेल वो नेक्स्ट पार्ट में मिलेगा, फिर उसके नेक्स्ट पार्ट में, मतलब इस तरीके से आपको पार्ट्स वाइज मिलने वाला है। तो आज का जो अपना टॉपिक है आप समझिए dso के ऊपर है। टॉपिक शुरू करने से पहले जो भी भाई चैनल पे फर्स्ट टाइम आया, चैनल को कर ले सब्सक्राइब, और वीडियो को एंड तक देखने के बाद अगर आपको कुछ भी इसमें सीखने को मिला हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स, आपके सब्सक्रिप्शन से, मतलब जो आप मुझे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं मेरे चैनल को, और आपके कमेंट्स आते हैं और आप शेयर करते हैं, तो इससे क्या होता है, बहुत ही अच्छी एक पॉजिटिव वाइब्स आती है और फीलिंग्स आती है कि हाँ, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूवर्स देख रहे हैं और उनके लिए मुझे और वीडियोस बनानी है। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें, अपने सजेशन ऐसे ही देते रहें। आपका प्यार मुझे बहुत अच्छे तरीके से मिल रहा है, इसी तरीके से बनाए रखें। तो आज के टॉपिक में अपना एक dso मशीन है जिसकी मैं आपको पूरी सेटिंग वगैरह बताने वाला हूँ। और जिस किसी भाई को मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स सीखना है वो हमारे दिए गए नंबर्स पर संपर्क करें और अपना सीट बुक करें। और हाँ, हमारे यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है वो पूरा 1 ईयर के लिए वैलिड होता है। आप जब भी अपना रजिस्ट्रेशन डन करेंगे तो वो एक साल में आप कभी भी कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारे यहाँ केवल और केवल 10 स्टूडेंट का ही बैच होता है, उसमें भी 2 लैब होते हैं, इसमें 5 एक लैब में और 5 दूसरे लैब में। यानी आप ये कह सकते हैं कि एकदम वीआईपी तरीके से आपकी क्लास होने वाली है। जैसा कि आप देखते होंगे यूट्यूब के चैनल्स पे कि 60, 70, 40, 30, 35 इस तरीके से स्टूडेंट्स बैठे हैं। तो जब भी कभी रश होता है, जैसे आप मान लीजिए ट्रेन का जनरल डब्बा होता है तो उसको तो आप जानते ही हैं, तो सेम फीलिंग अगर आपको लेनी है इस तरीके की और दिखावे में जाना है तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स आप देख सकते हैं यूट्यूब पर और विजिट करके भी। लेकिन मेरा ये मानना है, आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि एक बार सभी के पास विजिट करें। हमारे पास आपका बिना पैसे का क्लास स्टार्ट होगा और अदर इंस्टीट्यूट में पैसा देने के बाद स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले फ़र्क आप यहीं देख सकते हैं, क्योंकि हमें अपने अपनी टीम पर और अपने क्वालिटी पर पूरा ट्रस्ट है। तो जिस किसी इंस्टीट्यूट को पूरा ट्रस्ट होगा वही आपकी बिना पैसे की क्लास करवाना स्टार्ट करेगा। और एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, पूरे तीन दिन आप क्लास लेकर डिसाइड कर सकते हैं हमारे इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के बाद। तो चलिए अब मैं आपको dso मशीन के बारे में पूरा फीचर और सेटिंग बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अपने dso मशीन के बारे में। आपके पास किसी भी कंपनी का dso मशीन हो, उसका जो सेटिंग है वो सेम तरीके से ही ऑलमोस्ट होगा। अगर आपको कुछ भी फीचर अगर कंफ्यूजन होती है तो आप मुझसे कमेंट करके या मेरे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके ज़रूर जान सकते हैं। तो मैं हिमांशु कुमार आप सभी के हेल्प के लिए ही हूँ। अब भाइयों, मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि मेरे पास जो मॉडल है वो यूनिट का यू टी डी इक्कीस ज़ीरो दो सी ई एक्स प्लस है। dso जो होता है वो शॉर्ट नेम होता है, वैसे इसका पूरा नाम Digital storage oscilloscope होता है। अब ये dso जो है वो 25 मेगाहर्ट्ज़ का भी आता है, 60 मेगाहर्ट्ज़ का भी आता है, 100 मेगाहर्ट्ज़ का भी आता है, 200 मेगाहर्ट्ज़ का भी आता है और 300 मेगाहर्ट्ज़ का भी आता है। तो फ्रेंड्स, अलग-अलग मेगाहर्ट्ज़ के ये आते हैं। आपके पास कोई से भी मेगाहर्ट्ज़ का हो, किसी भी ब्रांड का हो, आपको फीचर्स किस तरीके से यूज़ करने हैं और सेटिंग किस तरीके से करनी है, इसकी कैलिब्रेशन कैसे करनी है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते हैं तो 100% आप प्रोफेशनली dso मशीन को यूज़ कर पाएंगे। और ये पार्ट बाय पार्ट आएगा, सभी फीचर्स के ऊपर डिटेल्स में भी कंटेंट आएगा। तो चैनल पर कंटिन्यूसली बने रहें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम कमेंट्स करके अपने सजेशंस मुझे दें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। ये जो नीचे आपको कलरफुल नज़र आ रही है ये क्या है? ये दो चैनल वाला dso मशीन है। इसमें चैनल वन, चैनल टू आप एक साथ दोनों यूज़ कर सकते हैं, यानी एक ही dso मशीन में आप दो अलग-अलग फ्रिक्वेंसीज और डेटा चेक कर सकते हैं। ये इस मशीन को खास बनाती है। फ्रेंड्स, इसके अंदर अगर बात करें कि सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स कहाँ पर है, तो ये जो ऑप्शंस आपको छः नज़र आ रहे हैं इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं। तो इसमें मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट यूटिलिटी के बारे में बताने वाला हूँ। यूटिलिटी को जब आप प्रेस करते हैं तो इसमें आपको सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, लैंग्वेज मिलता है, पास फेल, रिकॉर्डर, नेक्स्ट। तो मैं सारे फीचर्स पहले आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं आप, साइनोमीटर का ऑप्शन है, वन किलो हर्ट्ज़ का ऑप्शन है, ऑटो है, प्रीवियस है। तो इसमें सारे फीचर्स आपको मैं आप बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, अब सबसे पहले किसी को भी इसमें जो प्रॉब्लम आती है वो लैंग्वेज से रिलेटेड आती है। अगर आपके dso में लैंग्वेज कोई डिफरेंट लैंग्वेज की है, जैसे ये है, तो आपको लैंग्वेज की सेटिंग में इस तरीके से आना है। ये बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। जो इसका अंदर का मैनुअल है ना, जो लैंग्वेज यहाँ पे यूटिलिटी का आ रही है, बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपको एक एक करके क्लिक करना है। इंग्लिश वाला लैंग्वेज जैसे ही आए आपको उसके ऊपर छोड़ देना है, जैसे लाइक दिस। इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, जैसे सिलेक्ट हो जाएगा। अब ये पास फेल जो है, इसमें जो जितने भी सेटिंग्स है इसमें से कोई भी सेटिंग्स आपको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है।
तो इसमें से बाहर आ जाते हैं हम। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि और ऑप्शंस हैं इसके अंदर में, जैसे कि यहाँ पर आप देखें तो ये सेटिंग्स जो है बिल्कुल एज इट इज़ ऐसी रहनी चाहिए, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करनी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टेम्पलेट, तो इसमें आपको ये कोई भी ऑप्शन छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, जैसा है वैसा ही कि वैसा रहने देना है। ये फीचर्स वो हैं जो ज़रूरी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इसमें हम बैक आ जाते हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं कि जो और ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं आपको, ये इनमें से जो भी आपको देख रहे हैं ये इनमें से कोई भी नहीं छेड़ना है आपको। अब इसमें बैक आते हैं। अब यहाँ पर देखिए पास फेल जो आपको नज़र आ रहा था, मैं इसी में आपको अंदर जाके दिखा रहा था कि क्या-क्या फीचर्स हैं। अब इसमें से बैक हम आ चुके हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं नेक्स्ट में जाके आप यहाँ पर देख सकते हैं साइनोमीटर आ रहा है। साइनोमीटर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक साइनोमीटर बन के आ जाएगा 5 हर्ट्ज़ का। अब यहाँ पर देखिए कि ये जो हर्ट्ज़ है 1 किलो हर्ट्ज़ पे सेट है, इसको आप 10 किलो हर्ट्ज़ पे भी कर सकते हैं, 10 हर्ट्ज़ पे भी कर सकते हैं, 100 हर्ट्ज़ पे भी, तो इसको 1 किलो हर्ट्ज़ पे छोड़ दें। प्रीवियस आ जाए, पीछे आ जाए। अब इसमें जितने भी फीचर्स थे मैंने आपको सारे दिखा दिए। अब इसमें बात करते हैं पास फेल जो आपको मैंने दिखा दिया। अब रिकॉर्डर वाला ऑप्शन जो है, अगर आप यहाँ पर पेन ड्राइव लगा के रिकॉर्डिंग वगैरह करना चाहते हैं तो वो फीचर्स भी इसमें अवेलेबल है। अब यहाँ पर जितने भी फीचर थे आपने ऑलमोस्ट सारे देख लिए हैं, कोई भी फीचर नहीं बचता है। अब इसमें बैक आ जाते हैं। अब बात करते हैं डिस्प्ले वाले ऑप्शन की। अब डिस्प्ले में सबसे ऊपर जब हम आते हैं तो यहाँ पे फॉर्मेट आता है डॉट्स में और वेक्टर में, यानी जो स्क्रीन दिखेगी वो किस स्केल में आपको देखनी है। पृष्ठि में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑफ पे है, ये ऑटो पे रख सकते हैं, शॉर्ट पृष्ठि पे रख सकते हैं, लॉन्ग पृष्ठि पे रख सकते हैं, अनलिमिटेड पे कर सकते हैं। तो इसको ऑटो पे कर लिया आप। यहाँ पे टाइम सेटिंग है मैनुअल का, तो इसको मैनुअली ही रहने दें। स्क्रीन होल्ड आप देख सकते हैं ऑफ है, इसको ऑफ रहने दें। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे स्क्रीन की ब्राइटनेस वगैरह, जो इसकी कॉन्ट्रास्ट वगैरह, इसको चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन इसको कुछ भी ना चाहिए, सबको 100% रहने जिससे आपको अच्छे से नज़र आए। तो यहाँ पे डिस्प्ले वाले ऑप्शन में कुछ ज़्यादा अच्छे फीचर्स नहीं है जिसको कि आपको छेड़ने की ज़रूरत पड़े। अब आते हैं इसके कर्सर वाले मेन्यू पे। जैसे आप कर्सर पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं कि एक्स और वाई यानी सिग्नल से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आई है, क्योंकि एक्स और वाई का मतलब ही सिग्नल होता है। अब आप यहाँ पे देखिए टाइम आ रहा है सबसे पहले, तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो ये तीन फीचर्स आपको देता है। इनमें से कोई भी एक फीचर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं, टाइम कर सकते हैं और थर्ड ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें आप टाइम वाले फीचर को रहने दें। फिर यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है, हर्ट्स में देखना चाहते हैं या सेकंड में देखना चाहते हैं, तो यहाँ पर अपना एक फ़ीचर है। तो इसको जो है सेकंड में भी कई लोग रखते हैं, माइक्रो सेकंड्स वगैरह जिनको देखनी होती है। तो मोबाइल या कोई भी अगर लैपटॉप वगैरह रिपेयरिंग करते हो तो आप इसको हर्ट्स वाले ऑप्शन में कर लें। अब यहाँ पर चैनल सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, चैनल 1, चैनल 2। तो जो भी फीचर आप चेक कर रहे हैं उसको अगर आप चैनल 2 की वायर से चेक कर रहे हैं तो उसको चैनल 2 पे ज़रूर कर लें। आप वो यहाँ से भी कर सकते हैं और इस जगह से भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर चैनल का जो ऑप्शन है मैं इसको 1 पे वापस से कर रहा हूँ। अब इसके बाद फिर बैक हो जाते हैं।
तो यहाँ पर मैंने आपको कर्सर वाले ऑप्शन को मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कर्सर वाले ऑप्शन को मैंने सेलेक्ट कर लिया है, जो भी इसमें से फीचर था। स्टोरेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको क्या-क्या मिलता है देखने को। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं R F, R E F A और बी, दो ऑप्शंस यहाँ पर मिल रहे हैं। इसको आप ए पे और बी पे जिस पे भी यूज़ करते, करते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर आप वेब में देख सकते हैं कि क्या आपको है। तो यहाँ पर आप इसको R F I wave, radio frequency wave जो होता है उसी पर आप रहने दें इसे, इसको बिल्कुल भी ना छेड़ें। और अगर आप किसी और फील्ड से हैं और आपको फीचर अगर अपने हिसाब से यूज़ करना है तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं एक्वायर की। एक्वायर में देख सकते हैं आप कि जो अपने रियल टाइम है इसी पे रहने देना है और यहाँ पर जो आपको फ्रीक्वेंसी देखनी है वो किस तरीके से देखनी है वो सिलेक्ट करना है। पीक देखना है, हाई देखना है या एवरेज देखना है। तो ज़्यादातर लोग इसको या तो पीक मोड पे यूज़ करते हैं या एवरेज पे। तो इसको आपको पीक पे मतलब रखोगे तो थोड़ा गाढ़ा नज़र आएगा और एवरेज पे आप रखते हो तो ये बहुत ही नॉर्मल रेंज में नज़र आएगा। तो इसको एवरेज पे ही रहने देते हैं। अब बात करते हैं इसके फीचर की, इसमें कितने फीचर्स हैं। सबसे पहले मैं आपको इसके फीचर बता दूं कि इसमें कितने पाराज हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके जो ऑल पैरामीटर्स हैं, जो भी इसकी फ्रीक्वेंसीज़ हैं, तो इसमें बहुत ही ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। वोल्टेज से रिलेटेड मेजरमेंट हो गया, टाइमर से रिलेटेड मेजरमेंट हो गया और अदर में भी वो बहुत सारे फीचर्स हैं। अब ये फीचर्स कैसे आप टेस्ट करते हैं इस वायर के थ्रू। आप जब यहाँ पे कनेक्ट करके कोई भी इनमें से राइज फॉल देखना चाहते हैं, फ्रीक्वेंसी देखना चाहते हैं, जब आप किसी भी टेस्टिंग पॉइंट पे लगाएंगे तो वो आपको अच्छे से शो हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल मैं यहाँ से बैक हो रहा हूँ, मेज़र वाले ऑप्शन को वापस से क्लिक कर रहा हूँ। अब ये यूज़र डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पर, तो यूज़र खुद से यहाँ पर सेलेक्ट करेगा कि कौन से फीचर्स उसको चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, दोबारा से मैं आपको क्लियरिटी के साथ बता देता हूँ। मेज़रमेंट पे क्लिक करना है क्योंकि टेस्टिंग सारी इसी पे होनी है। फिर जो भी फीचर्स आप इसमें से सेलेक्ट करते हो उसके ठीक सामने वाला बटन दबाना है। अब देखिए, जैसे मुझे कोई भी फीचर सेलेक्ट करना है तो इसको मैं घुमा रहा हूँ तो ये रोटेट हो रहा है। तो लाइक मुझे इनमें से पीरियड देखना है, फ्रीक्वेंसी देखना है, राइज देखना है, फॉल देखना है। ये चार चीज़ें मुझे देखनी है, तो मैंने इस चार चीज़ों पर सेलेक्ट कर दिया। अगर आपको इनमें से कोई डिफरेंट चीज़ भी देखनी है तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको ड्यूटी साइकिल देखना है प्लस या माइनस, तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ ड्यूटी साइकिल प्लस सेलेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेज़रमेंट सेट हो चुकी है। अब बात करते हैं कुछ, कुछ इसके और इम्पॉर्टेंट फीचर्स के बारे में।
अब देखिए ये जो मेजरमेंट का स्लॉट है, ये जो नॉर्मली इस तरीके का आता है, तो ये बेसिक सभी यूट्यूबर्स ने आपको दिखाया ही होगा। अब मेजरमेंट स्लॉट आपको कुछ इस तरीके का करना है, क्योंकि मैं इसी तरीके की रखता हूँ। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी है तो उसमें मैंने इसी तरीके से रख के चेक करके दिखाया है। तो अभी अपना DSO मशीन प्रॉपरली सेट हो चुका है। इस पार्ट में मैं आपको इसका बेसिक बिल्कुल समझा रहा था, इसकी सेटिंग किस तरीके से करनी है। अगर आपको इसमें से कोई भी सेटिंग में कंफ्यूजन रहती है या कोई दिक्कत रहती है तो मैं इसका एक और पार्ट बनाऊंगा, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड यहाँ पर सेटिंग ऑलमोस्ट हो चुकी है अपनी। तो सबसे पहले जैसे कि मैं बताया था आपको कि कोई बंदा खुद से सेल्फ टेस्ट करना चाहता है कि वो dso जो खरीद रहा है दुकान पे वो सही है या नहीं है, तो उसके लिए उसको क्या करना है। <coughs> तो सबसे पहले आपको ध्यान क्या रखना है कि ये टेस्टिंग प्रॉप है, ये टेस्टिंग प्रॉप है, ये इसके साथ में लगा होता है, तो जैसे वायर वगैरह लगा के किसी को कुछ टेस्टिंग करनी होती है तो उसके लिए होता है। ये वाली वायर अपनी ग्राउंड न्यूट्रल, मतलब आप न्यूट्रल कह लो, ग्राउंड वायर रहती है, तो इसको अर्थिंग में लगाना है। और दूसरी वाली वायर को आपको जहाँ पे भी जो भी टेस्ट करना है वहाँ पे सेट करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कुछ वेव नज़र आ रही होगी। अब इस वेव को कंट्रोल कैसे करना है, आप देखिए यहाँ पे स्केल है, ये जो है ये सेकेंड डिवीज़न है और ये वोल्टेज डिवीज़न है। अब यहाँ से अगर मैं इसको कम करूँगा तो जो इसकी जो पैरामीटर है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो इसका वोल्टेज अभी मैंने इसको एडजस्ट किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 500 मिली वोल्ट पर है। मैं इसको घटा और बढ़ा दोनों सकता हूँ। अभी मैं इसको घटा रहा हूँ तो ये 1 मिली वोल्ट तक काम करता है। अभी ये 1x पे है, जैसे आप देख सकते हैं ये 10x पे भी ले जा सकते हैं हम इसको और 1x पे भी ले जा सकते हैं। तो इसकी जो है स्केल आप अपने हिसाब से कंट्रोल करेंगे, जो भी आपको चेक करना है। अब इसको मैक्सिमम दिखाता हूँ मैं आपको कितने वोल्ट तक ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे 20 वोल्ट मैक्सिमम ये जा रहा है। तो नॉर्मली जो हमें इसकी रखनी है वो 2 वोल्ट पे रखना है। अब बात करें इसकी सेकंड डिवीज़न की, तो सेकंड डिवीज़न जो होता है वो इसको आगे पीछे करके देखने के लिए, यानी फ्रिक्वेंसीज वेव किस तरीके से किसको देखनी है, ये इसके लिए रहता है। मतलब आप इसमें कोई चीज़ अगर देखना चाहते हैं तो वो इस तरीके से आप देख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप किसी को स्टॉप करके देखना है कि किस तरह की वेव बन रही थी, तो वो इस तरीके से स्टॉप करके देख सकता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पीरियड है वो 1.0 माइक्रो सेकेंड के अकॉर्डिंग अप एंड डाउन हो रहा है। फ्रिक्वेंसी आप देख सकते हैं 1 किलो हर्ट्ज़ की क्रिएट हो रही है। राइज एंड फॉल जो भी यहाँ पर हो रहा है, सिग्नल घट और बढ़ जो भी रहा है, वो इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है। अब इसकी बात करें कि यहाँ पर जो टेस्टिंग पॉइंट है इसमें 1 किलो हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी है, जो मैं आपको बता रहा था वोल्टेज एडजस्टमेंट की बात, और 3 वोल्ट है इसमें, मतलब यहाँ पर 3 वोल्ट की सप्लाई है और 1 किलो हर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी है। तो क्या फ्रिक्वेंसी जितनी लिखी हुई है उतना ही आ रहा है। तो आपने अगर वीडियो को देखा है तो आपको दिख गया होगा कि हाँ उतना ही फ्रिक्वेंसी जनरेट हो रहा है। अदरवाइज़ मैं आपको दोबारा से दिखा से देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं 1 किलो हर्ट्ज़ ही क्रिएट हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से फ्रिक्वेंसी चेक करनी है। अब मैं थोड़ा सा आपको मोबाइल में भी फ्रिक्वेंसी चेक करके दिखा देता हूँ।
तो फ्रेंड्स अब मैं आपको ऑडियो फ्रिक्वेंसी चेक करके दिखाने वाला हूँ। तो देखो मैंने यहाँ पर भी जब आपको चेक करके दिखाया था फ्रिक्वेंसी, तो एक बार और मैं रिपीट कर देता हूँ कि हमारी जो ये वाली वायर है जो इसमें से आपको ये निकली हुई दिख रही है, ये अर्थिंग वायर होती है, ग्राउंड पे लगाना होता है, तो फ्रिक्वेंसी हमें इस तरीके से दिखाता है। सेम इसी वे में आपको फ्रिक्वेंसी यहाँ भी चेक करना है। तो मैं इस पर कॉल मिला लेता हूँ और आपको इसमें जो राउंड रिंगटोन बजेगा उस रिंगटोन की मैं ऑडियो फ्रिक्वेंसी आपको चेक करके दिखाऊँगा। तो वीडियो को प्रॉपर देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद। अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुई है, वीडियो में कंटिन्यू बने रहें। अब देखिए इस पर कॉल आने ही वाली है। अब ये देखिए कॉल आ चुका है इस पर। ये स्पीकर के जो है ना इसमें ये दो जंपर लगे हुए हैं, तो अब आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए ये दो जंपर लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये ऑडियो फ्रिक्वेंसी यहाँ देखिए कि ऑडियो फ्रिक्वेंसी किस तरीके से क्रिएट हो रही है, यहाँ दिखाइए। ये देख सकते हैं आप ऑडियो फ्रिक्वेंसी। मैं थोड़ा यहाँ रख के आपको रिकॉर्डिंग के साथ दिखाता हूँ। ये देखिए ग्राउंड ले लिया हमने यहाँ से, और ये देखिए ये ऑडियो फ्रिक्वेंसी, जैसे कि अभी ऑडियो फ्रिक्वेंसी आप देख सकते हैं कंटिन्यू बन रही है, ठीक है। अब रुक गई है ऑडियो फ्रिक्वेंसी, कॉल डिस्कनेक्ट हो चुका है। दोबारा से हम एक बार और आपको चेक करवाएंगे। कॉल आने का वेट करिए। ठीक है, कॉल आ चुका है। देखिए अगर मैं ग्राउंड ना लगाऊंगा तब चेक करूँ तो यहाँ पे प्रॉपरली फ्रिक्वेंसी कभी आएगा कभी चला जाएगा, बट जब आप ग्राउंड ले लोगे तो आपको एक कंफर्म ऑडियो फ्रिक्वेंसी दिखाएगा। अब एक बार कॉल डिस्कनेक्ट करिए, एक बार कॉल डिस्कनेक्ट करिए। जब कॉल डिस्कनेक्ट होगा तो आप देखना ऑडियो फ्रिक्वेंसी कुछ सेकंड आकर फिर वो ऑटोमेटिकली फिनिश हो जाएगी। ये देखिए, मतलब क्योंकि तुरंत सिग्नल ख़त्म नहीं होता ना, आप दोबारा मिलाइए। जैसे ही कॉल आएगा तो सीपीयू जो है अपना वो ऑडियो आईसी को और ऑडियो आईसी रिंगर आईसी को यानी कमांड देता है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से ऑडियो फ्रिक्वेंसी आप टेस्ट कर सकते हैं। तो आपको अगर ऑडियो फ्रिक्वेंसी बन रही है और फिर भी स्पीकर आवाज़ नहीं दे रहा है तो इस केस में आपको स्पीकर की डब्बी चेंज करनी है। और अगर आप आईसी में डिसाइड करना चाहते हैं, अगर यहाँ पे फ्रिक्वेंसी नहीं मिलती तो आपको ऑडियो आईसी या ऑडियो एम्पलीफायर आईसी, जिसे रिंगर आईसी भी कहते हैं, उसको चेंज करना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोज़ आपको HT LOGIC के यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगी। मैं हिमांशु कुमार आपसे फिर मिलूंगा किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। विदा लेने से पहले अगर मैं आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और शेयर नहीं किया और कमेंट नहीं किया और लाइक नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि मेरे लिए भी आपके कमेंट्स और आपके शेयर और सब्सक्राइब्स मोटिवेशन का काम करती है। जैसे कि किसी भी इंसान को अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं तो वो इंसान आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स और आपके अकॉर्डिंग ही वीडियोस बनाएगा। तो मेरे चैनल पर तो आपके कमेंट्स और सजेशन पर ही वीडियो बन रही है। तो मैं हिमांशु कुमार आप सभी से इजाज़त चाहूँगा। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद।